क्या मैच था भाई अफगानिस्तान ने तो जीता हुआ मैच हार गया क्योंकि एक समय ऐसा लग रहा तक कि अफगानिस्तान मैच निकाल लेगा जहां पर एक स्थिति इतनी अच्छी थी गुर्वाज और नाइव इतनी अच्छी बल्लेबाजी कर रहे थे मुझे लगा कि मैच नहीं जीत सकते हैं चलिए इसके बारे में बात करते हैं पहले ये रोल बबबा अगान तीम दिखा दी कि हाँ उसके अंदर दम है अगर उसको जादा-स-जादा मैच खेलने के मौपे मिले तो अच्छा कर सकती है उसको बाहर ज्यादा खेलने को मौका मिले अस्ट्रेलिया के साथ इंडिया के साथ उसको ज़्यादा मौके नहीं मिलते हैं लेकिन आज उन्होंने सांदार खेल दिखाया और बात करते हैं आज के मैच के बारे में यह हमारे चोट लगी है इस चोट ठीक हो जाने के बाद और अच्छे से वीडियो बनाएंगे लेकिन मैच के देखा जाए तो अफगानिस टीम ने टाजिक कर पहले गेंद बाजी के नेड़ लिया यह थोड़ा सा रहा कि पहले सभी टीमें जो है अक्सर बल्ले बाजी के लिए जा रहे हैं आपर अस्ट्रेलिया में लेकिन यह डिसीजन लिया कप्तान अच्छी पारी खेली मिचल मास के साथ बढ़ाया गेम को लेकिन जाए देर तक दोनों ठीक नहीं सके और दोनों आउट हुए उसके बाद मैक्सवेल और स्टोनिस जो 188 रन बने हैं इनमें उनका सानदार योगदान रहा नहीं तो इतने कम रन बने थे इतने स्लो था वहाँ पर उन्हें अच्छी स्ट्राइक रेट के साथ पहुचा कर 188 तक पहुचा दिया वैसे जिस समय वह दोनों खेल रहे तो लग रहा था कि 180-190 स्कोर जाएगा लेकिन वहाँ पर अफगान टीम ने अच्छी लास्ट में अच्छी गेंदबाजी की बहुत अच्छी गेंदबाजी की जिन्हों ने उसको 168 रन पर रोक दिया और अब बात करते हैं अफगानिस्तान की बल्लेबाजी की जब बारी आई उन्होंने शुरुआत में गुर्बाज ने तो जबर जस्ट गेंदखाया एक बिकेट गिर जाने के बाद भी गुर्बाज अपनी लाए में खेलते रहे भी काफी सांदार बल्लेबाजी की बहुत दिनों बाद वो खेल रहे थे एक प्रेसर था लेकिन उसको हैंडल किया उन्होंने और खेला अच्छे से बल्लेबाजी की एक समय जब नईव और जद्रान खेल रहे थे तो लग रहा था कि मैच आस्टेलिया के हाथों से खीच ल बदल गया यह जो बदल गया उसके बाद राशिद खान ने भरपूर कोशिव की लास्ट चार गेनों में अठा़ा रंच अठा़ा रंच आईए था लेकिन उन्हें च्छक्य मारे पूरी कोसिस की लेकिन क्या स्वाठ हेलीकाप्टर का रासित खान का बैट का फ्लो रासित खान चैंपियन है रासित खान का बैट का फ्लो चलता है रासित खान का बैटिंग है वो बंदा जो है जब खेलता है ना तो लगता है हाँ खेल रहा है जबर जस्त बल्लेवाजी उन् हमारे यूट्यूब चैनल माई स्पोर्ट्स में लाइक करें सस्काइब करें अगर पसंद आए तो सेयर करें धन्यवाद